स्वागत है Sandhya's Kitchen में। आज हम बनाने जा रहे हैं मफिन्स। मैंने दो कटोरी दो कटोरी दही ले लिया है। और फिर उसके बाद, फिर उसके बाद मैं एक कटोरी ऑयल डाल रही हूँ। हमने सनफ्लावर ऑयल डाला है, आपके जो मर्जी वो डालो। और फिर उसके बाद मैंने शक्कर पीस के डाल दिया है। अभी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। एक कप हमने शक्कर ले लिया है, आप लोग अपने हिसाब से ले सकते हैं। हम अच्छे से मिक्स कर रहे हैं अभी। अच्छे से मिक्स करेंगे, जैसे लम्स रहता ना वो चला चला जाए। देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। देखिए एकदम जैसे क्रीम, क्रीमी हो जाए जैसे। अभी मैं वनीला एसेंस डाल रही हूँ, तीन से चार बूंद। अभी वो भी डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से खुशबू, वनीला एसेंस डालने के बाद अच्छा खुशबू आता है, उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अभी मैं दो कटोरी मैदा ली हूँ, अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी ताकि गुठली ना पड़े। देखिए अच्छे से मिक्स हो रहा है अभी। अभी मैं बेकिंग पाउडर डालने जा रही हूँ एक चम्मच, और फिर उसके बाद बेकिंग सोडा आधा, आधा चम्मच। फिर उसको डाल के अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ मैं। इसको इतना फेंटो जैसे एकदम सॉफ्ट हो जाए। देखिए हमने इतना अच्छा फेंट लिया है उसको। अभी मैं थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ। एक कप पानी लिया था मैंने, आधा डाली हूँ अभी। आधा डाल के अच्छे से मैं मिक्स कर ले रही हूँ ताकि सॉफ्ट हो जाए बैटर।
मैंने देखो अच्छे से फेंट लिया थोड़ा सा पानी डाल के, ताकि अच्छे से पतला हो जाए। अभी मैं अच्छे से फेंट ले रही हूँ, ताकि बैटर एकदम परफेक्ट हो जाए। अब मैं थोड़ा सा और पानी डाली हूँ। देखिए कितना अच्छा बैटर हो गया है। देखिए ऐसा ऐसे ही चाहिए हमको। देखिए रिबन जैसे गिरना चाहिए ऐसे। हमें ऐसे ही चलाना है ताकि बैटर लाइट हो जाए। अभी मैं दो में डिवाइड कर रही हूँ। आधा मैं चॉकलेट का बनाऊंगी और आधा वनीला फ्लेवर। देखिए इसमें मैं कोको पाउडर डाल दी हूँ, दो चम्मच, दो से तीन चम्मच हमने डाल दिया है और अच्छे से मैं फेंट लूँगी इसको ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। देखिए अच्छे से हम फेंट ले रहे हैं। देखिए हमारा हो गया फेंट के। अच्छे से मैं मिक्स कर ले रही हूँ ताकि अच्छे से हमारा मफिन्स बने। देखिए परफेक्ट मेरा बैटर बन गया है, चॉकलेट बैटर। अभी मैं चॉकलेट को अच्छे से ग्रेट कर ली हूँ। ये डार्क चॉकलेट है, मैंने इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर लूँगी अभी। ये मैंने वनीला फ्लेवर वाले में डाली हूँ। अभी मैं अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ।
देखिए, अभी परफेक्ट मिक्स हो गया है। अभी मैं ओवन को फ्री हीट कर ले रही हूँ 180 डिग्री में। अभी मैं कप में, अभी मैंने मफ़िन ट्रे में पेपर कप्स रख दिया है। अभी मैं थोड़ा थोड़ा डालूँगी एक एक चम्मच। अभी मैं इसे तीन तरीके से बना सकती हूँ। एक वनीला, एक चॉकलेट, एक मिक्स। तीन तरीके के हम मफ़िन्स बना सकते हैं। अभी आप लोग देखिए, अभी मैं एक में वनीला डाल दी हूँ, एक में चॉकलेट डाल दी हूँ और एक अभी मिक्स बनाऊँगी। मैं अच्छे से आधा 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 भर रही हूँ। फुल नहीं भरना है क्योंकि वो तब बाहर आ जाएगा फूलेगा तो। अभी मैं मिक्स वाला डाल रही हूँ। आधा वनीला, आधा चॉकलेट वाला। ज़्यादा ज़्यादा नहीं भरना है। देखिए, हमारा अभी हो गया। अभी मैं ऊपर से चॉकलेट, डार्क चॉकलेट हमने घिसा था ना वो, वही थोड़ा थोड़ा मैं डाल रही हूँ। आप लोग भी इस तरह से बनाइएगा ना, बहुत अच्छा लगेगा। खाने में बहुत टेस्टी लगता है। अब हम इसे प्री हीटेड ओवन में डालेंगे 180 डिग्री में 20 मिनट। अभी भी ये हमारा मफ़िन्स 20 मिनट में बन के तैयार हो जाएगा, रेडी हो गया। देखिए, अभी मैं आप लोग को चेक करके दिखाती हूँ कि कैसा बना है मफ़िन हमारा। देखिए, एकदम परफेक्ट बना हुआ है। अभी मैं एक आप लोग को तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए, कितना सॉफ्ट बना है। देखिए देखिए कितना अच्छा आया है, फूला हुआ है। देखो एकदम दब रहा है, एकदम स्पॉन्ज स्पॉन्ची बना हुआ है। देखिए, जालीदार एकदम स्पॉन्ची बना हुआ है।
आप लोग भी ज़रूर बना के खाइए। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना कि हमारा मफ़िन्स कैसा लगा। और हमारा मफ़िन्स अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you, bye bye.